कल हमने क्वेश्चन पूछा था that a geometrical figure with eight side, मतलब एक ऐसा जियोमेट्रिकल फिगर जिसमें एट साइड्स होती हैं, जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं ऑक्टागन। ये नाउन है, इसका मतलब होता है अष्टभुज। One who is eighty year old, एक ऐसा पर्सन जो कि एट्टी ईयर ओल्ड होता है, जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है जो लेडी है ये अपना एट्टी ईयर का बर्थडे सेलिब्रेट कर रही हैं, तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ऑक्टोजेनेरियन। ये नाउन है, इसका मतलब होता है अस्सी साल का। एट आर्म्ड सी क्रिएचर, मतलब समुद्र का एक ऐसा प्राणी जिसकी आठ आर्म्स होती हैं, जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ऑक्टोपस। ये नाउन है। A person who attends to the disease of the eye is an, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कि आंखों की जो डिसीज होती है उसको देखता है, उसे क्या कहते हैं? जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है, उसे कहते हैं ऑकुलिस्ट। ये नाउन है, इसका मतलब होता है नेत्र विशेषज्ञ। जब भी हमारी आंखों में कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो हम किसके पास जाते हैं? हम जाते हैं ऑकुलिस्ट के पास। ऑब्सेशन फॉर वाइन, मतलब जो वाइन होती है, लीकर होती है, इसको पीने का बहुत ही ज़्यादा पागलपन होना, बस उसे पीना, बहुत सारी वाइन पीना, उसे क्या कहते हैं? जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है, उसे कहते हैं ओइनोमैनिया। ये नाउन है, इसका मतलब होता है शराब के लिए पागलपन। अच्छा, इसमें एक वर्ड आया है मैनिया, तो ये जो मैनिया है ये एक रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है पागलपन। जहाँ भी मैनिया आएगा वो किसी न किसी पागलपन से रिलेटेड होगा। Government are rule by a small group of people, मतलब ऐसी सरकार या फिर ऐसा शासन जो कुछ चुनिंदा लोगों द्वारा किया जाता है, उसे क्या कहते हैं? जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है केवल दो लोग हैं जिनने सारा देखा हुआ है, और जैसे मान लिया कि जो नेटवर्क वाला है उसमें कुछ ही चुनिंदा लोग हैं, जियो वाले, एयरटेल, वोडाफोन, बस कुछ लोग हैं, तो इसे क्या कहते हैं? ऐसे मार्केट को जिसमें कुछ लोग ही होते हैं, या फिर ऐसी सरकार जिसे कुछ लोग ही चलाते हैं, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ओलिगार्की। ये नाउन है, इसका मतलब होता है अल्पतंत्र। Suggesting that something unpleasant is likely to happen, मतलब ऐसा फील होता है कि कुछ गलत होने वाला है। ऐसी चीज़ें जो होती हैं जैसे कि घर से निकलते टाइम एकदम छींक आ जाना, तो उसे क्या बोलते हैं? जैसे बिल्ली का रास्ता काट जाना, तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ओमिनस। ये नाउन है, इसका मतलब होता है अशुभ सूचक। One who is all powerful, मतलब ऐसा जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो, सारी पावर इसके पास हो, उसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ओमनीपोटेंट। ये एडजेक्टिव, इसका मतलब होता है सर्वशक्तिमान। अच्छा, इसमें दो रूट हैं, एक है ओमनी, एक है पोटेंट। तो जहाँ भी ओमनी आएगा तो वो रिलेटेड होगा सर्व से, मतलब ऑल से, और जहाँ पोटेंट आएगा उसका मतलब होगा पावर। जहाँ भी पोटेंट होगा वो पावर से रिलेटेड होगा। तो ओमनीपोटेंट मतलब सर्वशक्तिमान, जिसके पास सारी पावर होती है।
प्रेजेंट एवरीवेयर, तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ओमनी प्रेजेंट। ये एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है सर्वव्यापक। अच्छा, ओमनी मतलब ऑल, तो मतलब जो हर जगह प्रेजेंट हो उसे क्या कहेंगे? Omnipresent. One who knows everything, जो कि सब चीजें जानता हो उसे क्या कहेंगे? तो मतलब सब मतलब ऑल आ गया ना, तो ओमनी तो आएगा ही, तो उसे कहेंगे ओमनिसेंट। ये एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है सर्वज्ञ। इसमें ओमनी आया, असिएंट मतलब होता है जानना, know. One who eats both vegetables and meat, मतलब एक ऐसा पर्सन या फिर एनिमल जो कि मीट भी खाता है और वेजिटेबल्स भी खाता है, उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे ओमनिवोरस। ये नाउन है, इसका मतलब होता है सर्वभक्षक। इसमें ओमनी आया मतलब आल, मतलब वेजिटेबल्स भी और मीट भी, और वोरस मतलब खाने वाला। That through which light can not pass, मतलब एक ऐसी चीज़ जिससे लाइट आर पार नहीं हो सकती। जैसे कि इमेज में दिखाया जा रहा है, ये जो है इसमें लाइट आर पार हो सकती है, इधर उधर की चीज़ें दिख सकती हैं, इसमें ये लड़के और ये लड़का दिख रहे हैं, लेकिन जो इधर साइड है इसमें नहीं दिख रहे हैं, उधर साइड क्या है ये नहीं समझ में आ रहा है। तो इसे क्या कहते हैं? जो धुंधला होता है, जो उधर साइड क्या है ये नहीं दिखता है, इसे कहते हैं ओपेक। ये एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है अपारदर्शी। स्टडी ऑफ स्नैक्स, जो स्नैक की स्टडी होती है कि कौन से सांप हैं, कैसे होते हैं, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ओफियोलॉजी। ये नाउन है, इसका मतलब होता है सांपों का अध्ययन। फियर ऑफ स्नैक्स, अच्छा इसमें एक वर्ड आया फियर, ये पहले बता चुके हैं ना, जहाँ पे फियर आएगा तो कौन सा वर्ड बनेगा, तो इसमें रूट होगा फोबिया। तो इसमें स्नैक का जो फोबिया होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ओफियोफोबिया। ये नाउन है, इसका मतलब होता है सांपों का डर। अच्छा, इसमें क्या होता है कि सांपों से बहुत ज़्यादा डर लगता है, जिसको भी सांपों से बहुत ज़्यादा डर लगता है उसमें क्या होता है? उसमें ओफियोफोबिया होता है। A doctor who specialize in the disease of the eyes, मतलब एक ऐसा डॉक्टर जो कि आंखों की देखभाल करता है, आंखों के डिसीज को देखता है, उसे क्या कहते हैं? अच्छा, ये पहले भी आ चुका है, तो ये इसी का सिनोनिम होगा, तो उसे कहते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। ये नाउन है, इसका मतलब होता है नेत्र विशेषज्ञ। और पहले क्या था? पहले था oculist. To be dogmatic in one's opinion, अच्छा डॉगमेटिक मतलब क्या होता है? जिद्दी होना, अपनी बात में अड़ा होना। तो जो अपनी ओपिनियन में अड़ा होता है उसे क्या कहते हैं? इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखी है तो मतलब वीडियो तो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं कल, थैंक्स फॉर वॉचिंग।